आज मार्किट में ना जाने कितनी कंपनी के true wireless earbirds अवलेबल हैं और वो भी एक affordable price में जिसको हर कोई afford कर सकता है एक middle class वाले से लेकर एक rich class वाले तक लेकिन क्या होता है ना कई बार हम earbirds तो ले आते हैं 2 या 3 जार का trend के इसाब से लेकिन जो comfort हम उमीद रखते हैं कि यह earbird हमें वो comfort देगा या बोले मज़ा देगा उसे साथ से वो मज़ा मिलने पाता है तो हमको क्या लगता है कि यार मैंने वो 3000 जो earbird में invest करे वो यार waste करे एक तरफ से invest नहीं उसे waste कर दिया तो यार आज आपका भाई इस वीडियो में आपको ऐसे 10 tips या बोलो 10 ऐसी चीजे बताएगा ना जिसको अगर आपने earbirds लेने जा रहे हो ना तो उन 10 चीजों को अगर ध्यान में रखके गए ना तो वो पैसे आपके waste नहीं वो एक सई जगा invest होएंगे जी हां बिल्कुल वो सई जगा invest होएंगे तो यार इस वीडियो पूरा जरूर देखें बीच में skip मत करना वीडियो शुरू करने से पहले आप अगर आप इस चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइवन को दबा दें क्योंकि आपका भाई ऐसी वीडि लेट्स स्टार्ट दवीडियो दस ऐसी बातें जो आपको एक ट्र्यू वायरलेस एयरबर्ड खरीदने से पहले दिमाग में बैठा के जानी हैं जिससे आपका पैसा वेस्ट ना होकर एक सही जगा invest हो सके तो इनको हम सीधा पॉइंट्स में समझते हैं या बोलें आपको 10 ऐसे पॉइंट्स बताता हूं ठीक है एयरबर्ड खरीदने से पहले जो आपको पहली पॉइंट जो ध्यान देना है आपको वह है शेप और साइज ऑफ दा इयरबर्ड यह बहुत इंपॉर्टन है कि हमें एसे शेप और ऐसे साइज का इयरबर्ड है जो हमारे कानों में बिलकुल फिट हो जिससे पहला फायदा क्या होगा हमको बिलकुल कंफर्ड मिलेगा अगर वह पूरा फिट होगा उसको बार बार छेड़ना नहीं पड़ेगा हमें ठीक है वह बिलकुल हमें कंफर्ड देगा और दूसरी बाद वह accidentally अगर गिरने का डर रहेगा ना क्योंकि अगर कोई भी अगर earbird आपके size का नहीं होगा तो वह डर रहेगा कि अभी भी गिर सकता है तो यार क्या पता उसकी life अगर चार साल की होगा तो यह इस बात का जरूर ध्यार रख रहेगा कि shape and size वह आपके size का हो अब जो आपको second चीज जो आपको देखनी है एक earbird खरीने से पहले वह है choose the right design मतलब उसका design कैसा है अब market में तीन तरगे design ज्यादा वलेबल होते है पहले design है ear hook design दूसरे design है ear fins design जो अच्छे से fit हो और तीसरे है अपना ear hook design तो अब कोन से design किस के लिए best है वो जानते है तो पहली बात आती है ear hook design ear hook design for active lifestyle logo के लिए ठीक है मतलब active lifestyle logo के लिए ear hook design best है active lifestyle से मतलब है जो 24 गंटे काम करते हो या heavy workout करते हो जिनको 24 गंटे लगाना पड़ता हो ठीक है मतलब call वगएर accept या reject करनी हो या फिर music वगएर सुनने हो तो वह भी उसको ले सकते है अब आप सूछ रहे होंगी कि यह जो airport design है और जो airports जो with fins वाले है वो हम क्या active lifestyle के लिए use नहीं कर सकते है लेकिन जो चीज जिसके लिए बनी होना वह वह वहीं use करना चाहिए तो यार बरस इतने होंगा तो अब हम रूट करते हैं अपने अगले point की तरफ तुमारा तीसरा point आता है इयरबर्ड का weight कितना है मतलब आपको सिर्फ इयरबर्ड ऐसे खरीपने है जो lightweight हो lightweight इयरबर्ड आपको बहुत ज़्यादा comfort देंगे और अगर आप उसे long session के लिए use करते हैं मतलब काफी देर music गएर सुनना पसंद करते हैं तो उसमें आपको कोई भी pain नहीं होगा बिल्कु इयरबर्ड खरीदने से पहले वो है इयरबर्ड कनेक्शन option मतलब जो भी आप इयरबर्ड पर्चेस करने जा रहे हो उसका Bluetooth version क्या है तो मैं आपको बता दू Bluetooth 5.0 प्रैफर करा जाता है एक अच्छी efficiency के लिए और एक अच्छी range के लिए तो आप समझ गयोंगे आपको Bluetooth 5.0 version के साथ ही जाना उससे कम में नहीं जाना अगर उससे कम मिलता है तो Bluetooth 4.2 ही तर चाहिए बस उससे नीचे बिल्कुल भी नहीं जाना अगर उससे नीचे मिलता है तो यार रुक जो थोड़ा वेट कर लो क्या पता आने वाले समय में आ जाए अब हम बढ़ते हैं आपने अगल बिल्कुल भी नहीं आएगा तो यार आप ऐसी earbuds के साथ जाहिए जिसमें noise cancelling हो यार आजकल बहुत available हैं और आजकल मेरे ख्याल से सारे earbuds में आपको noise cancelling देखने को मिलजेगी लेकिन फिर भी check कर ले noise cancelling है कि नहीं है अगर है तभी ले ना हो तो रहने दे पाद में ले ल जाइफ कितनी है यह जरूर चेक कर ले आप ऐसा ही एरबड ले जो कम से कम at least charging case के साथ 12 गंटे का backup दे और पर एरबड आपको 3 गंटे का backup तो जरूर मिले आप ऐसे ही एरबड के साथ जाहिए अगर इससे कम में कुछ मिलता है तो यार प्राइस के साथ से देख लेना और ऐ आप प्राइस बहुत ज्यादा दे रहे हो और आपको बैटरी लाइफ बिल्कुल कम मिल रही है तो यार फिर उस एरबड का कोई भी फायदा नहीं है क्योंकि यार बैटरी लाइफ तो वह तो हमें चाहिए चाहिए होती है ठीक है तो एक एरबड लेने से पहले उसकी बैट चाहिए चाहिए यार वायरलेस चाहिए को सपोर्ट करता है क्योंकि यार यह दोनों तो होने चीए क्योंकि टेकनोलिजी बहुत आगे बढ़ चुकी है तो वायर वाले से उतना मज़ा नहीं आएगा क्योंकि आप अच्छे खासा पैसा खर्च कर रहे हो तो फिर आपको जर ठीक है ऐसा ना हो कि 80 मिनट चार्ज करा और 10 मिनट चले बलकि उल्टा होना चाहिए 10 मिनट चार्ज करने पे 80 मिनट चलना चाहिए तो ऐसा कुछ इनमें फास चार्जिंग में ही सपोर्ट होता है तो यार यह सब कुछ देख लेना कि कौन सा चार्जिंग सपोर्ट करता है तो यार गरनी बहुता है मेरे को फैन बंद करके शुटिंग करनी पड़ रही है तो यार इतना effort कर रहा हो तो एक लाइक तो बनता है वीडियो को तो अब हम अपने 8th point में तरफ चलते हैं तो 8th point हमारा यह है कि आपको earboard लेने से पहले यह चेक कर लेना है तो यार ऐसा भी नहीं होना चाहिए ठीक है आपको वह चेक कर लेना है कि वह higher resolution वाली music को भी support करना चाहिए फिर वह अखिर यार आप इतना पैसा जो उस पे लगा रहे हैं तो कमसे कम higher resolution वाली music तो मिले फूल entertainment तो मिले ठीक है तो यह ज़रूर चेक कर लेना कि वह कौन से codec को support करता है अब हम अपने 9th point की तरफ चलते है तो 9th point आता है आपको earboard लेने से पहले उसमें check कर लेना है कि उसमें control panel है कि नहीं है अब control panel कौन सा control panel तो ज्यादा घप रहे हैं आपको call receive या accept करना है तो आप कैसे करेंगे उसमें touch panel या फिर button जो भी हो चलेगा लेकिन होना जरूर चाहिए मतलब आपको media कोई भी मतलब volume कम करना है volume up करना है call reject accept जो भी कुछ करना है वो सिधा press या touch से कर सकें यह जरूर चेक कर लें तो last point है हमारा जो बहुत important आज के trend में हो सकता है बच्चों के लिए खास कर क्यूंकि आजकल free fire और pubg का जमाना चल रहा है तो यार उसमें low latency of gaming mode जरूर चेक कर लें क्योंकि इससे क्या होगा अगर आप pubg और free fire के दिवाने हैं तो उसको आप लगा के अगर वो games खेलोगे ना तो आपको audio lag बिल्कुल भी नहीं होगा तो यार यह जरूर चेक कर लें कहीं पता लगे आप 3000 तो खर्च के आए और घर पे आगे जो pubg खेली तो यार आवाज आ आपने ध्यान रखनी है एक ear bird purchase करने से पहले जिससे आपके पैसे सही जगा invest हो सकें waste ना हो तो और जो last बात जो मैंने अपनी तरफ से add करी है जो कि हर मतलब इंडियन के लिए बहुत ज़रूरी है उसका price तो यह 10 points price के साब से ज़रूर match कर लेना ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप 4000 का ear bird ले रहे हैं और इन 10 points में से 5 को satisfy कर रहा है तो यार ऐसा ear bird किस काम का छोड़ो ऐसे ear birds को तो इसलिए सारे points को और price को match करके ही आप एक perfect ear bird चुने तो यह थी आज की वीडियो यार अगर वीडियो अच्छी लगी हो और मेरी मैनत थोड़ी सी भी आपके काम आई हो तो यार वीडियो को like जरूर करना और हाँ चैनल पर अगर नए हो तो चैनल को यार subscribe कर लो free में subscribe होता है कोई भी पैसे नहीं देना जब subscribe कर लिया है तो यार वहाँ पे जो bell icon है ना दबा दो घंटा भी दबा दो तो मिलते है अगली वीडियो में और कुछ खास contents के साथ अरता बाई बाई